भारत का प्रोशी देश नेपाल अब चीन की विस्तारवादी नीती की चपेट में है पिछले डेड़ वर्स से भारत की छत्र छाय से निकल कर चीन के साथ पींगे बढ़ाने को आतूर नेपाल अब ड्रेगन के जाल में फस चुका है मज़े की बात यह है कि कल तक भारत के साथ बराबरी के रिष्टे में रहा नेपाल अब चीन के आगे आखे उठाने तक की हिम्मत तक नहीं कर पा रहा है पिछले महिने ही ड्रेगन ने 148 करोर नेपाली रुपे की साहता दे कर उसके मुँपर ऐसे ताले लगाए की नेपाल के नेता बस देखते रह गए है अभी नेपाल के सर्वे विभाग ने अपनी सरकार के सामने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है जिसमें कहागा है कि चीन दुआरा तिबबत में चलाई जा रही सड़क निर्मान प्रियोजना के बहाने चीन अतिकर्मन कर रहा है इस प्रियोजना में नेपाल अपनी कई हैक्टर जमीन गवा चुका है यानि चीन अपनी चलाकी से नेपाल की सीमा को धीरे धीरे बदल रहा है सर्वे विभाग की रिपोर्ट के अनुसार चार जिलो सन खुआसाभा, रस्वा, सिंदुपल चौक और हुमला की 36 एक्टर जमीन चीन सीमा से लगती है तिबबत के पुरण इलाके से सटे हुमला जिले की भागदार नदी की करीब 6 एक्टर जमीन पर चीन ने अतिकर्मन कर लिया है रस्वा जिले में सेजे नदी और जम्बू खोला की जमीन भी तिबबत इलाके में चीन ने सामिल कर ली है सिंदुपल चोक जिले के भोटकोसी वैक्खरेन खोला की 10 हेक्टर से ज़्यादा जमीन और संथुआ साबा जिले की 9 हेक्टर जमीन पर चीन ने सडक विस्तार के जरिये अतिकर्मन कर लिया है गोर तलब है कि चीन पिछले कुछ समय से कई देशों में भारी निवेश कर रहा है नेपाल में भी अपना प्रभुतव बढ़ाने के लिए चीन ने यहां बड़ा भारी निवेश किया है जिससे भारत की चिनता भी बड़ी है बीते 12 टुमर को चीन के राष्टपती सी जिनपिंग नेपाल की यात्रा पर आये थी इस दोरान दोनों पक्स में कई करार भी हुए थी नेपाल के चीन की तरफ जुकाव के चलते भारत ने भी अब उसे गम भीरता से लेना कम कर दिया है खास बात यह है कि नेपाल की इस्थिती मालदीव जैसी होने जा रही है जब चीन ने इस देश में भरी निवेस करके उसके संसादरों पर कबजा जमाना सुरू कर दिया था लेकिन जब यहाँ चीन के प्रतिविरोद बढ़ा और इबराहिम मुहमद सोली नेराष्ट पती बने तब जाकर इस्थिती में कुछ सुधार आया भारत ने चीन का कर चुकाने के लिए मालदीव को एक अरब 30 क्रोड डोलर की मदद दे कर इस देश को चीन के चंगमूल से बचाया है प्रंतु नेपाल में जिस परकार मावाद का विस्तार हुआ और या भारत के खिलाब बाहूल बनाया गया उससे नेपाल इस वक्त बिलकुल अलग धलग पर तक जा रहा है भारत बड़े भाई के तोर पर नेपाल की छत्र चाया बना रहा है मगर नेपाल ने जिस तरह दगबाजी की उसकी परिनिती उसे चीन को अपनी जमीन दे कर चुकानी पड़ रही है चीन तिबबत के रास्ते नेपाल तक रेल परियोजना पर काम कर रहा है इस करेक्टिविटी से नेपाल को कोई लाब नहीं मिलने वाला है बलकि इसके माद्धम से चीन इस देश में अपने प्रोड़क्ट भेजने की फिराक में है चोकाने वाली बात यह है कि चीन ने नेपाली इसकूलों में चीनी भासाप पढ़ाने वाले अज़़पकों को अपने दूतावास के माद्धम से वेतन और इसकूलर्शिप तक देने की योजनत चला रखी है और मामला यहां तक नहीं है नेपाल ने अपने डिप्लोमेट चैनल के दौरा अपनी जमीन पर अतिक कर्मन के तोर पर मोखी का पत्ती ही दरज की जिसे चीन ने सीरे से खारिज कर दिया है चीन ने कहा है कि यह पुरा छेत्र तिबबत के इससे में आता है और उसे वहां कोई भी निर्बान करने से नहीं रोक सकता बड़ी बात यह है कि चीन ने चाल चलते हुए अपनी सीमा को नेपाली जिलों के 500 मिटर और भीतर बताना शुरू कर दिया है प्राश्चरी की बात है नेपाल चूटक नहीं कर रहा है वैसे भी उसके उपर चीन का भरी करज बढ़ता जा रहा है भारत से वह अपने संबन निचले स्थर तक ले जा चुका है ऐसे में नेपाल अपनी सीमा की रक्सा कर पाएगा यह अब नामुम्किन ही लगता है नेपाली सीमा से सटे जिन जिलों में चीन सटक निर्वान कर रहा है अब चीन की सेना वहां के इस थान्य लोगों पर भी अच्चाचार कर रही है यहां रहने वाले नेपाली पाड़ी लोगों को भगाने के लिए पियले उन्हें प्रेसान करने लगी है लेकिन नेपाल सिर्फ इसके लिए मोखिक परतिरोधी कर सकता है इससे ज़्यादा कुछ नहीं इसका मतल भी यह है कि किसी धनी मुलक के पैसे को देखकर दोस्ती करने से बैतर यही होता है कि उसके पूर्वितियास को पढ़कर समझदार बन लिया जाए पर नेपाल तो यह सीख भी खोड़ चुका है इसलिए उसे अपनी जविन चीन को सोप कर दोस्ती दिखानी पढ़ रही है आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिखर बेठ होगी तब तक के लिए अनुमती दीजे जै जवान जै किसान जै हिंद बंद मात्रम